हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। जो भी भाई एसएससी की तैयारी कर रहे हैं उसके लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है कि जैसा कि आप लोगों को पता है, जो एसएससी की जो पुरानी एग्ज़ाम थी वे एग्ज़ाम 23 मार्च यानी कि तीसरे महीने में लगनी थी। वो बाकी की यानी कुछ जैसे 16, 17, 18 ये तीन जो डेट की एग्ज़ाम थी वो तो लगभग लगभग स्टूडेंट्स की लग चुकी थी। जो बाकी की बच गई थी वो एग्ज़ाम क्या था, जैसे तेईस जो मार्च तेईस की एग्ज़ाम है और उससे पहले यानी उन्नीस, बीस और इक्कीस, बाईस की जो एग्ज़ामें थी वो सारी अब अक्टूबर मंथ में लगने जा रही हैं। तो आप लोगों ने अभी तक अपना स्टेटस है वो चेक नहीं किया है तो आप लोग जाके साइट पर कर सकते हैं। और कैसे करेंगे वो आपको इस वीडियो में दिखाई रखा है। जैसे कि आप राजस्थान जोन से हैं, जिस भी जोन से आपने फॉर्म फिल करवाया था वहाँ वहाँ की जो साइट है जाके उस पर क्लिक करके अपना Application Status चेक कर सकते हैं, वो भी आसानी से। और रही बात एडमिट कार्ड की, तो आप लोगों को परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। जैसे किसी भाई की एग्ज़ाम 16 तारीख को है तो उसके एग्ज़ाम के चार दिन पहले आपको अपना एडमिट कार्ड साइट से डाउनलोड करके प्रिंट आउट निकाल लेना है, तो उसमें कोई इतना बड़ा इशू नहीं है। अगर आप लोगों ने भी अभी तक अपनी तैयारियां शुरू नहीं की हैं तो प्लीज़ आप लोग अपनी तैयारियां शुरू कर दीजिए। और जैसे कि अभी बहुत कम समय बचा है तो आप लोग जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा रिवीजन करने की कोशिश करें सभी भाई। और वैसे भी अगर कोई भाई ये सोच रहा है कि हमें थोड़ा टाइम और मिल जाए, तो देखो मेरे भाई लोगों कि जो ये एग्ज़ाम थी वो तेईस मार्च यानी तीसरे मंथ में लगनी थी एसएससी की। ये लॉकडाउन के चलते ये एग्ज़ाम पोस्टपेंड हो चुकी है, तो अभी ये एग्ज़ाम तो होनी तय है, ये तो बात आपको भी पता है, लगनी तो तय है। हाँ, ये हो सकता है कि ये एग्ज़ाम आपको इसी मंथ में देनी पड़े, तो आप पहले से प्रिपेयर करके इस एग्ज़ाम की तैयारी अच्छे से करें। और जो भी भाई या बहन एसएससी की तैयारी कर रहे हैं वो एक एक बार फिर से रिवीजन कर लें। अगर आप लोगों को अपने Application Status चेक करने में कोई भी दिक्कत आए तो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और ऐसी और वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।